Welcome to my YouTube channel Learning With Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class tenth English NCERT footprints without feet supplementary reader का chapter eight the hack driver. Hack driver होता है जो घोड़ा गाड़ी चलाता है। तो चैप्टर स्टार्ट करते हैं। And the chapter is written by Sinclair Lewis. A young lawyer comes to a village to serve summons on Oliver Lutkins. तो एक युवा वकील है जो कि गांव आता है ओलिवर लुटकिंस को समन देने के लिए। समन होता है कोर्ट का आदेश जो कि हर किसी को मानना होता है। A friendly hack driver takes him round the village in the search of Lutkins. तो एक हैक ड्राइवर जो है वो उसको गांव ले जाता है लुटकिंस की तलाश में। फ्रेंडली इसलिए क्योंकि वो काफ़ी फ्रेंडली मैनर का था, उसका बिहेवियर काफ़ी अच्छा था। डज ही फाइंड हिम? क्या वो लोग उसे ढूंढ पाते हैं? और हु इज़ लुटकिंस? तो ये ओलिवर लुटकिंस है कौन? चलिए चैप्टर पढ़ते हैं। ये चैप्टर जो है वो लॉयर जो है वो नरेट कर रहे हैं। तो वो बताते हैं आफ्टर ग्रेजुएटिंग विद ऑनर्स, जब उन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा कर लिया, I became a junior assistant clerk in a magnificent law firm. तो वो एक लॉ फर्म में, मैग्निफिशिएंट मतलब काफ़ी शानदार, तो काफ़ी अच्छी लॉ फर्म में उनको जूनियर असिस्टेंट क्लर्क की नौकरी मिल गई और उन्होंने एज ए ट्रेनर, यानी वहाँ पर उनका ट्रेनिंग पीरियड था, ज्वाइन कर लिया। I was sent not to prepare legal briefs. तो मैं भेजा जाता था क्योंकि मैं वहाँ पर कोई लीगल डॉक्यूमेंट्स तो बनाता नहीं था, मतलब लीगल डॉक्यूमेंट्स नहीं बनवाए जाते थे, लेकिन समन जो भेजने होते थे वो भेजने के लिए मुझे वहाँ पर रखा गया था। Like a cheap private detective, जैसे कि एक प्राइवेट डिटेक्टिव होता है, डिटेक्टिव यानी जासूस, उस तरीके का काम था। I had to go to dirty and shadowy corners of the city, और मुझे गंदे और अंधेरे इलाकों में भेजा जाता था शहर के। सीक आउट माई विक्टिम्स, और जितने भी विक्टिम्स होते थे जिन्हें मुझे समन देना होता था उन्हें ढूंढने के लिए, सीक मतलब तलाशने के लिए। Some of the larger and more self confident, उनमें से कुछ जो हैं वो काफ़ी बड़े हट्टे कट्टे होते थे और काफ़ी सेल्फ कॉन्फिडेंट होते थे। Once even beat me up, जो उन्हें पीट भी देते थे क्योंकि वो कोर्ट का आदेश नहीं मानते थे। I hated this unpleasant work, और नरेटर बताते हैं कि मुझे ये काम बिल्कुल भी पसंद नहीं था, मुझे इससे नफरत थी। And the side of the city life it revealed to me, क्योंकि मैंने देखा था कि जो शहर की ज़िंदगी है उसका मेरे सामने खुलासा हो गया था। रिवील मतलब मैं देख पा रहा था कि कैसे लोग हैं। I even considered fleeing to my home town, और मैं कभी-कभी तो कंसीडर करता था। फ्लीइंग मतलब होता है भाग जाना, उस सिचुएशन से दौड़ मतलब भाग जाना किसी भी जगह से। तो वो चाहते थे कि मैं अपने घर भाग जाऊँ where I could have been real lawyer right away जहाँ पर मैं वास्तविकता तौर से वकील बन सकता था without going through this unpleasant training period और जो ट्रेनिंग पीरियड उनकी चल रही थी, उसके बगैर वो एक लॉयर वहाँ पर बन सकते थे, वकालत कर सकते थे अच्छे से। So I rejoiced one day when they sent me out forty miles in the country तो मैं एक दिन बहुत खुश हुआ जब एक दिन उन्होंने मुझे उस कंट्री से लगभग चालीस मील दूर एक टाउन में भेजा जिसका नाम था New Mullion. To serve summon on a man called Oliver Lutkins और मुझे क्या काम दिया गया था? मुझे एक समन देना था ओलिवर लुटकिंस को। We needed this man as a witness in a case तो एक लॉ केस था, उसमें मुझे इस आदमी की ज़रूरत थी एज ए विटनेस या मतलब गवाह के तौर पर, गवाह जो गवाही देते हैं। And he had ignored all our letters और वो व्यक्ति जो था ओलिवर लुटकिंस उसको पत्र तो मिले थे, मगर वो इग्नोर कर रहा था, नज़रअंदाज कर रहा था कि उसे कोई पत्र मिले हैं और वो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था। When I got to New Mullion my eager expectation of a sweet and simple country village जब मैं न्यू मिलियन जा रहा था तो मैं काफ़ी ज़्यादा उत्सुक था, मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि वहाँ पर काफ़ी simple and sweet country village होगा। बट सीवियरली डिसअपॉइंटेड लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैं काफ़ी ज़्यादा निराश हो गया। Its streets were river of mud क्योंकि वो सड़कें जो थीं वो बिल्कुल कीचड़ के गड्ढे थे। With rows of wooden shop चारों तरफ़ लकड़ी की दुकानें थी इधर पेंटेड और सौर ब्राउन और bare of any paint at all तो कुछ तो वहाँ पे पेंट थी भूरे रंग से और कुछ पे तो पेंट भी नहीं था। The only agreeable sight about the place was the delivery man at the station और केवल एक ऐसी मुझे बस केवल वहाँ पर डिलीवरी मैन जो स्टेशन पे नज़र आया, बस मुझे वही ठीक लगा। He was about forty red faced cheerful and thick about the middle तो उसका डिस्क्रिप्शन बताते हैं कि डिलीवरी मैन कैसा था। वो लगभग चालीस साल का था। उसका चेहरा लाल सा था रेड फेस था चीयरफुल काफ़ी खुश मिजाज लग रहा था और थोड़ा सा मोटा था। His working clothes were dirty and well worn और उसके जो कपड़े थे वो काफ़ी गंदे थे और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए हुए थे। वेल वॉर्न मतलब खूब अच्छे से पहने हुए। And he had a friendly manner लेकिन उसका जो व्यवहार था वो काफ़ी दोस्ताना था। You felt at once that he like people और आप उससे मिलेंगे तो आपको पहली बार में ही लगेगा कि वो लोगों को पसंद करता है। I want I told him to find a man named Oliver Lutkins तो मैं चाहता था कि मैं उसे बताऊँ, मैंने उसे बताया कि मैं एक ऐसे व्यक्ति को ढूंढ रहा हूँ जिसका नाम ओलिवर लुटकिंस है।
Lutkins, I saw him around here about an hour. तो डिलीवरी बॉय ने, डिलीवरी मैन ने बताया कि लुटकिंस मैंने उसको देखा था लगभग एक घंटे पहले। हार्ड फेलो टू कैच दो, और वो काफ़ी हार्ड फेलो है, उसको पकड़ना इतना आसान नहीं है। Always up to something or other, क्योंकि वो कभी कहीं होता है और कभी कहीं होता है। He is probably try to start up a poker game in a back of the Fritz shop. तो फ्रिट्स की एक दुकान है, एक व्यक्ति है जिसका नाम फ्रिट्स है, और उसकी दुकान के पीछे वो पोकर गेम यानी ताश खेलता है। I will tell you boy, और मैं तुम्हें बताना चाहूँगा लड़के, is there any hurry about locating Lutkins, अगर तुम्हें जल्दी ना हो तो मैं उसके बारे में तुम्हें बता सकूँ, सकता हूँ। Yes, I want to catch the afternoon train back to the city. तो नरेटर ने कहा, लॉयर ने, कि मैं दोपहर की ट्रेन पकड़ना चाहता हूँ, इसलिए मुझे क्योंकि शहर जाना है। I was very important and secret about it, और वो नहीं बताना चाहता था कि इतना इम्पॉर्टेंट और सीक्रेट वर्क जो है वो उसको हैक ड्राइवर को नहीं बताना चाहता था। I will tell you what, I have got a hack. तो डिलीवरी बॉय कहते हैं कि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ मेरे पास एक घोड़ा गाड़ी है। हैक माने घोड़ा गाड़ी। I will get it out and we can drive around together and find Lutkins, और हम उसमें बैठ के चलेंगे और हम लुटकिंस को ढूंढ लेंगे। I know most of the places he hangs out, मैं काफ़ी सारी जगह जानता हूँ जहाँ वो मिल सकता है। He was so open and friendly that I glowed with the warmth of his affection. और वो काफ़ी ओपन था, खुले मिजाज का था, दोस्ताना स्वभाव का था, और मैं उससे मिलकर, उसके प्यार से, प्यार भरे व्यवहार से मिलकर काफ़ी ज़्यादा खुश हुआ। I knew of course that he wanted the business but his kindness was real. मैं जानता था वाकई में कि वो उसको बिजनेस यानी पैसे चाहिए, उसका व्यवसाय यही है, बट ये जो चीज़ वो कर रहा था वो काफ़ी दया से भरी हुई थी और रियल थी, मतलब ये वास्तव, वास्तव में रियल लग रही थी, ट्रू लग रही थी। I was glad the fare money would go to this good fellow, और मैं खुश था कि जो किराए के पैसे हैं वो इस अच्छे व्यक्ति को जाएंगे। I manage bargain down to two dollar an hour, और फिर मैंने उससे मोल भाव किया, बार्गेन यानी मोल भाव करना, कि एक घंटे का मैं तुम्हें दो डॉलर दूंगा, दो डॉलर यानी लगभग डेढ़ सौ रुपये। And then he bought from his house nearby a short a large black box on wheel, और फिर वो अपने घर गया और घर से पास में ही था उसका घर, और वहाँ से एक बड़ी सी काली बग्घी ले आया जो पहिए पे चलती हो। ब्लैक बॉक्स का मतलब ये देखिए घोड़ा गाड़ी, ये घोड़ा गाड़ी ले आया अपने घर से। He remarked, well young man, here is the carriage. और फिर उसने रिमार्क किया, आइए घोड़ा गाड़ी वो ले आया, तो बोले गाड़ी आ गई। And his wide smile made me into a old friend. और उसने इतनी प्यारी सी स्माइल दी जैसे कि हम लोग पुराने दोस्त हों, हम बहुत एक दूसरे को पहले से जानते हों।
These villagers are so ready to help stranger. और मन में सोचा कि ये गाँव वाले जो हैं वो दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। स्ट्रेंजर यानी अजनबी। He had already made it his own task to find Oliver Lutkins for me. और उसने जो है वो एक कार्य मतलब दूसरों का कार्य को अपना लिया था, क्योंकि ओलिवर लुटकिंस का काम ढूँढने का काम तो लॉयर का था, लेकिन उन्होंने मदद करने के लिए इस कार्य में शामिल होकर ये दिखाया कि हम आपकी मदद करने के लिए तैयार हैं। He said, I don't want to interfere young fellow, but my guess is that you want to collect some money from Lutkins. तो जो ड्राइवर था, Hack Driver, उसने कहा कि मैं नहीं चाहता आपके काम में इंटरफेयर यानी दखलंदाजी करना, लेकिन मुझे लगता है कि आपको शायद लुटकिंस से कुछ पैसे कलेक्ट करने हैं। यानी अभी तक हम जिसे डिलीवरी मैन कह रहे थे वो अब यहाँ पर Hack Driver है, क्योंकि वो हैक चला रहा है, इसलिए उसे हम Hack Driver बोलेंगे। He never pays anybody a cent. और उसने ये बताया कि लुटकिंस जो है वो इतना कंजूस है कि वो किसी को एक रत्ती पैसा भी देना पसंद नहीं करता। He still owes me fifty cent on a poker game. और उसने मुझसे भी उधार लिए थे पचास सेंट, मतलब लगभग आधा डॉलर। I was fool, मैं बेवकूफ़ बन गया। Enough to play with him, और उसके संग खेलने के लिए। मैं जब उसके संग खेला उसने मुझसे पचास सेंट ले लिए। He was not really bad but it's hard to make him part of with this money. वो बुरा नहीं है वास्तव में, ओलिवर लुटकिंस जो है उसके बारे में बता रहा था कि ओलिवर लुटकिंस वास्तव में बुरा नहीं है, लेकिन उसका जो पैसा है वो किसी के संग शेयर करना उसका बड़ा मुश्किल है, वो पैसे किसी को नहीं देता। If you try to collect from him in those fancy clothes he will be suspicious and get away from you. तो अगर आप उससे पैसा कलेक्ट करने की कोशिश करेंगे और वो भी इतने अच्छे कपड़ों में, तो उसे शक हो जाएगा और वो वहाँ से भाग जाएगा। वो उसको मतलब बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो जहाँ पे भी मिलेगा वहाँ से वो भाग जाएगा। If you want I will go into Fritz. अगर आप चाहते हैं तो मैं फ्रिट्स के यहाँ जाऊँगा एंड आस्क फॉर हिम, और उससे पूछूँगा। And you can keep out of sight behind me, और आप चाहें तो नज़र बचाकर कहीं छुप सकते हैं मेरे पीछे और मैं आपका काम कर दूंगा। I loved him for this. तो नरेटर यानी लॉयर बोलते हैं कि मुझे इस बात पे बड़ा प्यार आया, मुझे बहुत अच्छा लगा। By myself I might never have found Lutkins. अगर मैं खुद की बात करूं तो मैं लुटकिंस को नहीं ढूंढ पाता। With the hack driver's knowing help, अगर Hack Driver की मदद ना मिलती। I was sure of getting my man, और मैं पक्का था, मुझे दावे के साथ मैं कह सकता हूँ कि जिस व्यक्ति को मैं ढूंढ रहा था वो मुझे मिल जाएगा। I took him into the my confidence and told him that I wanted to serve the summon on Lutkins. और उसने इतने अच्छे से मदद करने की बात की तो उसने मेरा कॉन्फिडेंस जो था वो जीत लिया था।
और मैंने उसे बताया कि मैं यहाँ पर लुटकिंस को समन देने, यानी कोर्ट का आदेश जो है वो देने के लिए आया हूँ। That the man had refused to be the witness, क्योंकि वो व्यक्ति जो है वो गवाह बनने के लिए मना कर रहा है, इनकार कर रहा है। When his information would have quickly settled our case, और अगर उसकी जो इन्फॉर्मेशन है, जो वो गवाह बनेगा, इससे हमारा जो केस है वो जल्दी सॉल्व हो जाएगा। The driver listened earnestly, और जो ड्राइवर था, हैक ड्राइवर, वो काफ़ी ध्यान से उसकी बातों को सुन रहा था, सीरियसली सुन रहा था। At the end he hit me on the shoulder and laughed. आखिर में जब उसने मेरी पूरी बात सुन ली तो उसने मेरे शोल्डर पर यानी कंधे पर मारा और हंसने लगा। Well we will give brother Lutkins a little surprise. तो चलो हम ब्रदर लुटकिंस यानी लुटकिंस को छोटा सा सरप्राइज देते हैं। Let's start driver. Lawyer ने कहा चलो चलते हैं driver. Most folks around here call me Bill और मैग्नुसन। तो ड्राइवर यानी जो हैक ड्राइवर था उसने उसको थोड़ा सा बुरा लगा कि उसने ड्राइवर कहा, इसलिए उसने कहा यहाँ पर मुझे काफ़ी सारे लोग जो हैं बिल कहते हैं या फिर मैग्नुसन कहते हैं। My business is called William Magnuson fancy carting and hacking, और मेरा जो बिजनेस है उसका नाम है William Magnuson fancy carting and hacking. तो घोड़ा गाड़ी है और उसका उसने नाम लग रख रखा है, तो मुझे यहाँ पे लोग बिल कहते हैं। All right Bill, shall we proceed to Fritz? तो फिर लॉयर ने कहा हाँ हाँ ठीक है बिल, चलो अब तो फ्रिट्स की दुकान पे चलते हैं। Yes yes, Lutkins is just as likely to be there as anywhere. और उसने कहा हाँ लुटकिन कभी यहाँ हो सकता है और कभी वहाँ पर नहीं हो सकता है, यानी वो पल में इधर उधर हो जाता है। Plays a lot of poker, और लेकिन वो पोकर बहुत खेलता है। He is good at deceiving people, और वो लोगों को धोखा देने में भी बहुत अच्छा है। डिसीव करना यानी किसी को छलना, धोखा देना। Bill seemed to admire Lutkins talent for dishonesty, और ऐसा लग रहा था कि जो बिल है वो लुटकिंस के जो डिसऑनेस्टी है, बेईमानी, उसके टैलेंट को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता। I felt that if he had been a policeman, मुझे लगता है कि अगर वो पुलिसमैन होता, he would have caught Lutkins respectfully, वो लुटकिंस को काफ़ी आदरपूर्वक पकड़ता and jailed him with regret, और उसको जेल में डाल देता काफ़ी पछतावे के साथ। रिग्रेट यानी पछताना। Bill led me into Fritz, अब बिल जो था वो मुझको फ्रिट्स की शॉप पर ले गया। Have you seen Oliver Lutkins around today? और वहाँ जाके उसने पूछा क्या आपने आज ओलिवर लुटकिंस को यहाँ देखा है? Friend of his looking for him, said Bill cheerfully. और बिल ने काफ़ी खुशी से पूछा तो उसके जो फ्रेंड्स थे वो उसके तरफ देखने लगे।
Fritz looked at me hiding behind Bill और फ्रिट्स ने उसको देखा जो कि मैं उसके पीछे छुप रहा था। He hesitated and then admitted वो थोड़ा तो झिझका और फिर उसने एडमिट किया हाँ he was here a little while ago थोड़ी देर पहले वो यहीं था। Guess he is gone over to Gustav's to get a shave और फिर उसने कहा, शायद मुझे ऐसा लगता है कि वो गुस्ताफ्स की शॉप पे गया होगा, जो शेव करता है, दाढ़ी बनाता है, उसकी दुकान पे शेव करवाने के लिए। Well if he comes in tell him I am looking for him तो उसने कहा अच्छा ठीक है, अगर वो यहाँ आता है तो उसे बताना कि मैं उसे ढूंढ रहा था। He we drove to Gustav's barber shop अब गुस्ताफ्स की एक बार्बर शॉप है, नाई की दुकान तो वो लोग गाड़ी चलाकर वहाँ पहुँचे। Again Bill went in first फिर से बिल जो था वो पहले अंदर गया and I lingered at the door और मैं जो था वो दरवाजे पर ही खड़ा रहा। He asked not only the Swede but two customer if they had seen Lutkins उसने केवल उस बार्बर से ही नहीं पूछा, बल्कि वहाँ पर जो दो कस्टमर्स थे, उनसे भी पूछा। स्वीड मतलब वो स्वीडन का था, इसलिए उसको स्वीड बोला गया है। तो उन तीनों लोगों से उसने लुटकिंस के बारे में पूछा। The Swede had not तो बार्बर ने कहा, नहीं नहीं, हमें तो नहीं पता। ही हैड एंग्रीली और वो गुस्से से बोला I haven't seen him मैंने उसे नहीं देखा और मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। But if you find him you can just collect that dollar thirty five he owes me लेकिन अगर तुम्हें वो मिल जाए तो मेरे पैंतीस डॉलर जो उसने मुझसे उधार लिए थे, वो उससे ले लेना। One of the customers thought he had seen Lutkins walking down Main Street उसमें से जो दो कस्टमर थे, उसमें से एक ने कहा कि मैंने शायद मेन स्ट्रीट पर लुटकिंस को जाते हुए देखा है। This side of the hotel जो साइड होटल के साइड में मेन स्ट्रीट है, वहाँ पर। As we climbed back into the hack और फिर हम लोग वापस घोड़ा गाड़ी पे चढ़ गए। Bill concluded that since Lutkins had exhausted his credit at Gustav's, he had probably gone to the Gray's for shave. तो बिल ने ये कंक्लूड किया, आखिर में कहा कि भाई लुटकिंस ने अगर यहाँ पर उधार ले रखा है गुस्ताफ से तो वो शायद ग्रे के पास गया होगा, वो भी बार्बर शॉप है, वहाँ पे शेव कराने के लिए गया होगा, क्योंकि भाई जब कहाँ हम किसी से उधार लेते हैं तो उसके पास तो नहीं जाएँगे। At Gray's barber shop we missed Lutkins by only five minute अब जब हम ग्रे की बार्बर शॉप पे पहुँचे नाई की दुकान पर तो हमने बस पाँच मिनट पहले ही लुटकिंस वहाँ से निकल गया था तो हमने उसे मिस कर दिया। He had just left probably for a pool room और वो बिल्कुल अभी अभी निकला है शायद पूल रूम की तरफ़। पूल रूम जहाँ पर पूल वाला गेम खेला जाता है, जो टेबल पे बॉल्स होती हैं, उसको स्टिक से मार के जो गेम खेलते हैं, उसे हम पूल कहते हैं। At the pool room it appeared that he had just bought a pack of cigarette और जब वो पूल रूम पे पहुँचे तो उन्होंने देखा कि उसने शायद अभी अभी एक सिगरेट का पैक खरीदा है एंड गॉन आउट और वहाँ से बाहर निकल गया है। सो we pursued him इसीलिए हमने उसका पीछा किया। परस्यू करना यानी किसी का पीछा करना फॉलो करना।
Just behind him but never catching him हमेशा हम उसके पीछे थे लेकिन हम उसे पकड़ नहीं पा रहे थे। For an hour till it was past one o'clock और एक घंटे बाद ही लगभग एक बज गया था। I was hungry मुझे भूख लगी थी but I had so enjoyed लेकिन मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा था। Bill's rough country opinions about his neighbour कि जो बिल था वो अपने कंट्री में जितने भी लोग थे, जो उनके पड़ोसी थे, उनके बारे में राय सलाह दे रहा था, उनके बारे में बता रहा था तो मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा था। That I scarcely cared और फिर मुझे बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। स्कार्सली मीन्स होता है रत्ती भर भी परवाह नहीं थी whether I found Lutkins or not चाहे लुटकिंस मिले या नहीं मिले, क्योंकि वो तो वहाँ की लाइफ को एंजॉय कर रहा था। How about something to eat I suggested तो मैंने कहा, यानी लॉयर ने कहा, क्यों ना कुछ खाया जाए। Let's go to the restaurant and I will buy you lunch चलो रेस्टोरेंट चलते हैं और मैं तुम्हारे लिए भी वहाँ से लंच खरीद दूँगा। Well I ought to home to the wife तो ओलिवर जो Hack Driver था, उसने कहा कि नहीं, मुझे अपनी वाइफ के पास जाना है। I don't care much for these restaurant और मुझे यहाँ के जो रेस्टोरेंट हैं वो बिल्कुल समझ में नहीं आते। Only four of them and they are all bad केवल चार ही हैं और चारों के चारों में खाना जो है वो बेकार मिलता है। Tell you what we will do तो फिर लॉयर ने बिल से पूछा, फिर क्या करना चाहिए? क्या करना होगा? We will get the wife to pack up a lunch for us तो उसने कहा, ठीक है, मैं अपनी पत्नी के पास जाऊँगा और आपके और मेरे लिए दोनों के लिए लंच पैक करवा लूँगा। She won't charge you more than half a dollar और वो आपको लंच के लिए आधे डॉलर से ज़्यादा चार्ज नहीं करेगी। And it would cost you more for a greasy meal in a restaurant और आपको तो अच्छा ही पड़ेगा। ग्रीसी मतलब काफ़ी ऑयली फ़ूड जो होता है रेस्टोरेंट का, उससे तो बेहतर ही है। And we will go up a Wade Hill और फिर हम लोग वेड हिल्स जाएँगे एंड इन्जॉय द व्यू और वहाँ का नज़ारा इंजॉय करेंगे वाइल we ईट जब हम लंच खाएँगे। तो ये तो हो गया चैप्टर का फ़र्स्ट पार्ट इसका सेकंड पार्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और मैं आपको वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन करूँगी एंड आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा और पसंद आए तो लाइक का बटन दबाइएगा and please subscribe my channel. Thank you so much.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।